हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Enrofloxacin Antibiotic जो आती है जेनेक्स की Enrodac 10। Enrodac 10 injection आपको दिख रहा है इस इंजेक्शन के बारे में, जिसके अंदर साल्ट आता है Enrofloxacin Antibiotic. इस इंजेक्शन के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या काम करता है, कितनी डोज देनी चाहिए, बड़े पशु में इसकी डोज कितनी होती है, छोटे पशु में कितनी डोज होती है, या छोटे पशुओं को इस इंजेक्शन को लगाना सही है या नहीं, प्रेग्नेंट पशुओं को देना सही है या नहीं, या दूध देने वाले पशुओं को देना सही है या नहीं, या कौन से ऐसे इंजेक्शन है जिन इंजेक्शन के साथ आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में भूल कर भी नहीं कर सकते, यानी किस तरह के साइड इफेक्ट आपके पशु में देखने को भी मिल सकते हैं। यानी आज आपको इस Enrofloxacin Antibiotic जो आती है इस एनरोडेक इंजेक्शन के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा। बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे थे कि सर एनरोडेक जो जेनेक्स का आता है उस इंजेक्शन के बारे में बताएं, तो आज की वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको पूरा बता दिया जाएगा कि ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या क्या काम करता है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो Enrofloxacin Antibiotic आती है वह ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब है कि ये gram positive and gram negative दोनों बैक्टीरिया पर यह काम करती है। रही बात ये किसी भी तरह की यदि आपके पशु में बैक्टीरियल डिजीज़ हो जाती है तो उसके अंदर जो बैक्टीरिया को किल करने का काम करती है, यानी पूरी। तो वीडियो लंबी होगी, स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल पर जुड़े तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही सही और सटीक जानकारी के साथ वेटरनरी की ऑल मेडिसिन प्रैक्टिकली और दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो Enrofloxacin Antibiotic आती है वह एंटीबायोटिक जो मैं बता रहा हूँ 10% यानी एक एम एल के अंदर जो 100 एम जी Enrofloxacin Antibiotic आती है उसके बारे में। ये एंटीबायोटिक आपके पशु में यदि जैसे किसी भी तरह का यदि मेस्टाइटिस है, शुरुआती स्टेज में यदि एक्यूट स्टेज में यदि आपके पशु में थनैला रोग हो गया है, किसी भी तरह का इन्फेक्शन यदि आपके पशु में बैक्टीरियल यानी बैक्टीरियल कोई सी भी डिजीज़ हो, उन लगभग लगभग डिजीज़ में आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यानी मेस्टाइटिस यदि आपके पशु में हो जाए तो आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ यदि आपके पशु में जिस तरह से डायरिया हो जाए, डायरिया के अंदर भी आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से गलघोटू है या अदर जो आपके पशु में डिजीज़ हो जाती हैं, जो बैक्टीरियल डिजीज़ हैं, उसके अंदर भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। रही बात जो ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन आते हैं, ये जो आज आपको एंटीबायोटिक इंजेक्शन बता रहा हूँ ये नॉर्मल एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, इसमें लॉन्ग एक्टिव भी आती हैं, लेकिन काम सभी का एक ही होता है। इसी तरह से यदि आपके पशु में किसी भी तरह का इन्फेक्शन की वजह से यदि आपके पशु में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाए, यानी सांस लेने से संबंधित यदि कोई भी बीमारी है, सांस से संबंधित बीमारी में मतलब है कि यदि आपके पशु में निमोनिया हो गया है, निमोनिया के अंदर भी आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं। इसी के साथ साथ यदि आपके पशु में सांस लेने में तकलीफ है तो भी आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं। या यदि आपके पशु में घाव है, वुंड्स हैं, उसमें यदि आपका पशु कहीं पर जल गया है तो भी आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से ब्लैक वाटर है, अदर एच एस है, यानी लगभग लगभग जो बीमारियां हैं उसके अंदर, यानी जो आप एंटीबायोटिक इंजेक्शन, जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक इंजेक्शन यदि उपयोग में लेते हैं जिन बीमारियों में, उस बीमारियों में इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। रही बात कौन सी डिजीज़ के अंदर या किस तरह की यदि दिक्कत है तब आपको इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशु में नहीं करवाना चाहिए। यदि आपका पशु लंबे समय से बीमार चल रहा है, यानी क्रोनिक स्टेज में है, यदि आपका पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, कई दिनों से बीमार है, तो उस स्थिति के दौरान आप इस इंजेक्शन का भूल कर भी आप प्रयोग न करें। रही बात यदि आपके जैसे छोटे बछड़े हैं, बहुत ही छोटे हैं, या जैसे एक से दो महीने के हैं, या जो छोटे बच्चे हैं, उनमें आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग न करें यदि भूखे हैं तब। भूख यदि आपके पशु में है, सिंपल इंडाइजेशन है, एनोरेक्सिया है, या रोमन से संबंधित यदि आपके पशु में कोई दिक्कत है तो उस स्थिति के दौरान आप इस इंजेक्शन का प्रयोग ना ही करें यदि आप हैं। रही बात एक और बताना चाहता हूं कि इस इंजेक्शन का प्रयोग यदि आपका पशु लास्ट स्टेज में है, प्रेगनेंसी स्टेज में है, गाभिन है स्टेज में, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस Enrofloxacin Antibiotic injection का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि लास्ट ट्राइमेस्टर में यदि इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है तो कई बार यदि आपका पशु इस इंजेक्शन के लगाने के बाद में आपका पशु बैठ जाता है और खड़ा भी नहीं हो पाता है। तो इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि आपको लास्ट स्टेज में, प्रेगनेंसी स्टेज में आप इस इंजेक्शन का प्रयोग भूल कर भी न करें, उससे आपको बचना है। रही बात इस इंजेक्शन की डोज की, यदि डोज मैं एमजी में बताऊं तो इसकी डोज होती है सात पॉइंट पाँच M G पर K G body weight, intramuscular व इंट्रावेनस, यानी दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में अपने पशु चिकित्सक के द्वारा करवा सकते हैं। रही बात जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन है तो आपके पास नज़दीक पशु चिकित्सक है, उनके द्वारा ही आपको इस इंजेक्शन को अपने पशु में यदि कोई बीमारियाँ हो गई हैं तो आपको प्रयोग करवाना है। अब इसकी एम एल में यदि मैं डोज निकाल के बताऊँ तो इसकी एक पॉइंट पाँच एम एल यानी एक पॉइंट पाँच एम एल पर बीस K G body weight, intramuscular या इंट्रावेनस। इसी तरह से यदि तीन एम एल चालीस के जी बॉडी वेट, तो जिस तरह से यदि आपके पशुओं का बॉडी वेट चार सौ से ज़्यादा के जी है, चार सौ पाँच सौ के जी है, तो उस पशु में आप इसे तीस एम एल यानी एक साथ तीस एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से आप ये इंजेक्शन अपने पशु में लगवा सकते हैं। रही बात अलग अलग रूट आते हैं, अलग अलग कंपनियों की अलग अलग Enrofloxacin जो आती है साल्ट, उसका किसी में सबकट आता है, किसी में इंट्रामस्कुलर आता है, किसी में इंट्रावेनस आता है, किसी में दोनों रूट से आती हैं। तो आपको जब जो कोई भी इंजेक्शन लेके आते हैं जो वेटरनरी है वो देख लेना चाहिए। तो ये इंजेक्शन की डोज ये होती है। रही बात जो ये इंजेक्शन है ये लॉन्ग एक्टिव नहीं है, तो आप इस इंजेक्शन को आप चौबीस घंटे बाद में भी आप इस इंजेक्शन को रिपीट कर सकते हैं यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत हो गई है। रही बात इस इंजेक्शन का प्रयोग यदि आपके पशु में बच्चेदानी में इन्फेक्शन है, पायोमेट्रा है, मेट्राइटिस है, इस तरह की यदि दिक्कत है या गर्भाशय में संक्रमण हो गया है तो भी आप इस एंटीबायोटिक इंजेक्शन यानी Enrofloxacin Antibiotic injection का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। रही बात जो ये इंजेक्शन की, तो ये इंजेक्शन लगाने के बाद में जो दूध है या अदर जो मीट है उन पशुओं में आपको कम से कम तीन से सात दिन का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। जो विड्रोल पीरियड होता है इस बात का भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। रही बात ये इंजेक्शन कौन से इंजेक्शन के साथ आपको भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए। ये इंजेक्शन कभी भी आप जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, जिस तरह से ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक है, जैसे यदि आप ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक यदि आप उपयोग में ले रहे हैं तो उस एंटीबायोटिक के साथ आप Enrofloxacin Antibiotic प्रयोग न करें। यदि आप Enrofloxacin Antibiotic यदि आप प्रयोग कर रहे हैं तो आप ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक का प्रयोग न करें। यानी इन दोनों में से कोई सी भी आपको एक ही एंटीबायोटिक आपको प्रयोग करनी है। कहने का मतलब है कि ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है तो इसके साथ आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक पशु में भूल कर भी ना लगाएं। यदि आप लगा भी देंगे तो आपके पशु में किडनी है, लीवर है, उस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ जाएगा। उसकी वजह से आपका पशु डायरिया करने लग जाएगा, खून आना स्टार्ट हो जाएगा और आपके पशु की किडनी लीवर भी डैमेज हो सकती हैं। और रही बात आपके पशुओं की जो रूमन से संबंधित माइक्रोफ्लोरा है वह काम करना बंद कर देते हैं, इनकी संख्या घट भी सकती है, उसकी वजह से आपके पशु का भूख भी नहीं लगेगी। इस बात का जो मैंने आपको बातें बताई हैं, इस तरह से आप यदि ये ध्यान रखेंगे तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। रही बात का क्या सावधान रखना चाहिए वह भी आपको मैंने बताई है। और पूरी डिटेल से जाना है तो मेरे चैनल पर Enrofloxacin Antibiotic के बारे में पूरी डिटेल से वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा करके देख सकते हैं। जहाँ तक हो सकता है मैंने आपको एनरोटेक जो इंजेक्शन आता है इसके बारे में जितना हो सकता है मैंने पूरी डिटेल से बताने की कोशिश की। इसी तरह से आपके पशु में सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी यदि आप पशु को बचाना चाहते हैं तो भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी नीचे कमेंट में लिखे, जितना हो सकता है वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।